है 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 लो डियर इस्टुडेंट्स कैसे हैं उमिद करते हैं सब यच्छे होंगे और मैं आशिट सर अपने यूट्यूब चैनल डियर गुरुजी मैं आप सभी का फिस्ट स्वाज़ब करता हूं तो आज मैं आपको के सामने लेकर क्या हूं मुर्शन चैप्टर पार्ट फ अगला पार्ट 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 फिस्ट वीडियो में मैंने आपने उपको पिसिनल पॉइंट के बाड़े बताया था आज हम दो आगे चलेंगे फिसिकल पार्ट पार्टेटी के बाद मुर्सन चैप्टर के पहला टॉपिक है रेश्ट एंद इमोशन तो सबसे पहला पॉ ज़िए रेश्ट पार्ट पॉइंट पॉई पॉइंट पॉइंट पॉई हो रहे है तो यसा माना जाएगा कि वो बाड़ी रेश्ट में है और इसका खीक उल्टा, motion, क्या है motion, तो motion करता है, when anybody changes its place और position with respect to its surrounding, reference point, with time, कोई body, अगर अपने surrounding के respect में, reference point के respect में, time के साथ-साथ, अगर अपना place और position चेंज करता है, अपना location चेंज करता है, तो यह माना जाएगा, कि वो body motion में है, उसकी position चेंज हो रही है, that means हमने रेश्ट में क्या देखा, position में no change, motion, position में change हो रहा है, एक तरह से समझने के लिए हम कह सकते हैं, कि रेश्ट and motion, यह दोनों, एक ही सिक्के के दो पाहलों है, जिस तरह से एक सिक्के के, एक side head और एक side tail होता है, सिक्का एक ही है, उसके एक side head है, एक side tail है, Similarly हम यह कह सकते हैं, कि रेश्ट और motion, दोनों एक ही सिक्के के दो पाहलों है, एक side rest है, तो उसके opposite side motion है, that means body अगर रेश्ट में है, तो motion नहीं हो सकता, और अगर motion है, तो रेश्ट में हो सकता, नॉर्मल केस में, बट इसके भी contradiction cases हम लोग आगे देखेंगे, कि reference point change करने पर, किस तरह से reference point change करने पर, एक ही body, same time में, rest में भी हो सकता है, और motion में भी हो सकता है, लेकिन कब, जब body का reference point change होगा, तब, इसकी study हम लोग अभी तुरत आगे करेंगे, तो सबसे पहले, rest, when, antibody, don't, changes, its place, कोई body अगर अपना place change हो नहीं करना है, motion, को दिफुन की अखना करने तो वेन, अपना इन बोड़ी, changes, its place, or position, with respect to represents point or with time then it is said तो बी इन मोशन कोई बाडी अगर अपना प्लेस और पोजिशन चेंज करता है विट रिस्पेक्ट तो टाइम विट रिस्पेक्ट टुट सराउंडिक इस पॉइंट तो यह माना जाएना कि वो बाडी मोशन में है इसके डेले लाइक में में बहुत सारे एक्जांपल्स हैं आप सुबा उधने से बेकर के राथ सोने तक अपने सुरांदिक में जितनी भी चीज़े देखते हैं आपको बहुत सारी चीज़े दिखेंगी जो देश्क में हैं बहुत सारी चीज़ें दिखेंगी जो मोशन में हैं आप सुबह उठते हैं और राज तक सोते हैं इस बीच में आप अनगिनत टाइम्स इंफानाइट नमबर आफ टाइम्स मोशन कर चुके उठते हैं अलग अलग रिशने स्पाटी के पॉंपियों कोई गाड़ी चाल रही है तो हम कहेंगी कि वो बाडी मोशन में है वो अपना पोजिशन चेंज कर रहा है तो उस तरह से निदेगते हैं कि अपने लाइन लाज नमबर आप टाइम्स ऐसे मिलेगए आपको लाज नमबर आप बाडी तो यहां पर आप मोशन में खुद को देखते हैं कभी सामने बाड़ी को देखते हैं जो अपना प्लियस और पोजिश यह reference point क्या है what is reference point अभी मैंने कहा reference point के respect में कोई बादी का place और position अगर change हो रहा तो वो motion में है तो reference point क्या है तो सबसे पहले हम देखें के reference point reference point कहना है if any object is compared to any moving object या कोई ऐसा body कोई building कोई point कोई place कोई position कोई object कुछ भी जिसके साथ किसी दूसरे body के position को compare किया जा रहा है उसके location को describe करने के लिए उसके position को describe करने के लिए हम यह कहेंगे कि वो जो fixed point है जिसके साथ हम compare कर रहे हैं वो हमारा reference point नार्मली आप देखते हैं कि आपको अगर किसी का घर जाना है किसी अपने दोस्त के यहां जाना है जिसका घर आप नहीं देखे हैं और वो दोस्त अगर आपको अपना address बताता है तो क्या करता है आपको अपने घर के आसपासा कोई ना कोई एक landmark बताता है हां भई मेरा घर कहा है तो इस मोहले में गली नंबर इतना में एक mobile टावर है उस mobile टावर के बगल में मेरा घर उसने क्या किया अपना घर का लोकेशन को mobile टावर के साथ कनेक्ट किया तो मोबाइल टावर से आपको लोकेट किया जहां से आपको indication मिलता है उसके location का description मिलता है उसके location का exact indication आपको समझ में आता है सिमिलर्ली आप कहीं भी जाते हैं किस तरह के एक landmark गूनते हैं अगर आपको कोई जगा गूननी होती है तो आप उसके आस्पास का landmark गूनते हैं उसके landmark का पता लगाते हैं और उसके बाद उस जगा गून जाते हैं तो वो landmark क्या कर रहा है उस particular जगा को describe कर रहा है उस particular जगा को locate कर रहा है सिमिलर्ली यहां पर reference point एक ऐसा point है एक ऐसा object है एक ऐसा body है जो किसी भी दूसरे body के motion को describe कर रहा है किसी भी दूसरे body के position को describe कर रहा है किसी भी दूसरे body के exact location को describe कर रहा है तो उस fix point को जिसके साथ compare किया जा रहा है उसे हम कहेंगे reference point define कर सकते हैं बहुत simple define है a point or object a point or object which is used to locate or describe any object is non-act reference point कोड़ी object जिसके साथ किसी दूसरे object को locate कर रहा है या उसको describe करने में कर रहा है को हमारा क्या है reference point है अगल यहां पर question कड़ा होता है कि reference point always stationary होगा नहीं reference point stationary हो ऐसा जरूरी नहीं है वो अलग-अलग respect में motion में भी हो सकता है वो किसी दूसरे body के respect में motion में हो सकता है for example और यह भी आप कर सकते हैं कि एक ही body एक ही object एक साथ अलग-अलग condition में rest में भी हो सकता है motion में भी हो सकता है जैसे आप बस में बैठे हो अगर बस में बैठे हो तो बस की ड्राइबर सीट के साथ अगर पोजिशन को compare करते हैं तो ड्राइबर की सीट से आपकी सीट के बीच का तो distance है अगर आपने अपकी सीट चेंज नहीं किये है तो ड्राइबर की सीट और आपके सीट के distance जो है वो constant बना हुआ तो बस ट्राइबर कर रही है but with respect to the seat of driver, driver seat के respect में आपने अपना position चेंज नहीं किया इस situation में driver seat को हमने reference point माना है और उसके respect में हमारे position में कोई variation नहीं हो रहा है that means हम race में है कलान हैं हम प्रेंट में हैं किस खेंट में ड्राइवर सीट इसक्राइब बड़ समय और इसके रिसपें बघ्राइब की दिए बचरें और या और अपांट्मेंट्स हूँ क्यों कैसे हैं कोडिये मोड़ेक्ट देए रोड की किनारे का कोई electric pole है या कोई any other object रोड पर चलती थी कोई दूसरी वेहिकल है कोई दूसरी गाड़ियां है तो उसके respect में या बाहर कोई आदमी खड़ा है कोई objects located अपकर सकते हैं तो bus के बाहर की किसी भी object की compare में आपका bus motion में है क्योंकि bus के बाहर के object with respect में आपकी position with bus change हो रही है बस के साथ साथ आपका position आपका place change हो रहा है तो यह कहा जाएगा कि आप motion में हैं किसके respect में बस के बाहर की किसी object के respect है लेकिन bus के अंदर के किसी object के साथ अगर compare करते हैं तो आप उस समय रिष्ट हो है that means आपकी body कोई भी एक body एक ही time में rest में भी हो सकता है motion में भी हो सकता है dependent किस बात पर है किसका reference point क्या लिया गया है अगर reference point के साथ उसकी position change नहीं हो रही है तो वो rest में है और reference point के साथ उसकी position अगर change होती है तो यह माना जाएगा कि वो motion में है तो मैं समझता हूँ यहां तक आप लोगों को concept clear हो गया होगा तो इसे load में आप लिख सकते हैं A body, anybody, may be at rest or in motion simultaneously due to change in reference point reference point में change होने के कारण कोई बाटी simultaneously एक साथ rest में भी हो सकता है और motion में भी हो सकता है तो यह था आपका rest, motion, reference point इसके बाद हम दोगा अगले topic पर आते हैं हमारा जो next topic है वो है types of motion types of motion types of motion क्या है? कितने types के motion है तो basically आप लग बुक्स पढ़े होंगे इसमें देखिया होंगे कि motion की कितने types है तो basically आपको सभी जगा मिलेला motion के three types है there are basically three types of motion first first translatory motion second circular motion and and third periodic motion आप आप सबसे पहले आप चर्चा करें कि translatory motion कि translatory motion that means if any body changes its place or position or in motion along a straight path in a one dimensional path एक सीधी रेखा में one dimensional में कोई body travel कर रहा है move कर रहा है तो यह माना जाएगा कि वो body translatory motion कर रहा है कोई भी straight path में अगर body move कर रहा है तो यह माना जाएगा कि body translatory motion कर रहा है अग यहाँ पर दो तरफ की बाते होती है अगर translatory motion है body तीदे रोड पे जा रहा है यह necessary तो नहीं है कि road always straight होगा अगर road में turnings है left, right में turnings है तो उस turning में जो motion है उस motion को क्या कर रहा है क्या वो भी straight line motion बाने जाएगा तो यहाँ बद translatory motion को फिर से दो subgroups में divide किया गया है translatory motion को again दो subgroups में divide किया गया है यह दो subgroups क्या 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 है तो first है rectilinear motion first one is rectilinear motion and second one is second is curvilinear motion first is rectilinear motion and second is curvilinear motion translatory motion को दो subgroups में categorize किया है first rectilinear and second curvilinear आए देखते है one by one यह दोनों है क्या तो सबसे first हमारा rectilinear motion rectilinear motion what do you mean by rectilinear motion rectilinear यहां पर एक word आपको दिख रहा होगा linear linear में एक word छिपा हुआ है line बहुत ही conceptual समझने की चीज़े बहुत छोटी छोटी बाते हैं इस छोटी छोटी बातों पर अगर हम focus करें न तो define समय याद करने की ज़रुदत नहीं होग line, straight line एक सीधार path एक सीधी रेखा that is known as line that means when anybody moving along a straight line, rectilinear rectilinear means straight line rect means straight or linear line to straight line को जो follow करगा straight path को जो follow करगा that is known as rectilinear तो कर सकते हैं motion the direction of anybody along a straight path is known as or termed as rectilinear motion for example motion of a car in a straight highway in a straight highway atc इस तरह का कोई motion हो रहा है कोई बाड़ी स्ट्रेट हाइवे पर कोई बाइकर है कार है, बाइक है, बस है, ट्रक है, यह कोई बाइकर है स्ट्रेट है स्ट्रेट रोड है, उसके बाड़ी स्ट्रेट मोग कर रहा है, अम कहें भी कि वह बाड़ी actually linear motion कर रहा है second, curve भी linear curve भी linear यह भी linear है but curve ही linear, curve का मतलब तो आप सभी समझते होंगे आप लोग इने पैसे बढ़ा होगा कि वह क्या होता है what is the meaning of curve, यहाँ पर एक बड़ बना है, कर्ब से कर्ब क्या है what is the meaning of curve इस तरह का कोई भी पाथ है को तेरा मेला पाथ, इस तरह का कोई भी पाथ है, यह करव लाइन कर रहा रहा है, करव पाथ माहा जा हुआ अब यह करव पाथ के लाउमने, linear भी है और करव भी है तो such type of motion of anybody is known as curvilinear motion, such type of motion of anybody is known as curvilinear motion. that means, motion of anybody along a curved path is known as curvilinear motion. एक्जाम्बल, नॉर्मल डेली नाइट में हम इस पाथ को फॉलो करते हैं, तो नॉर्मल डेली लाइट में जो पाथ हम ट्रेवल कर रहे हैं, वो curvilinear motion को रिप्रेजेंट करता है, एक्जाम्ध वो जो पाथ को फॉलो करते हैं. Is it clear? रेक्ति-लीनियर, along a strictly straight path, बिल्कुल सीधा line, no turns, no curve. And curvilinear motion, one-dimensional motion, in which we travel along a curved path. अब हुम लोग आगे आते हैं हमारा जो नेक्स पॉइंट है सर्कूलर मोशन सर्कूलर मोशन आए देखते हैं सर्कूलर मोशन क्या है वाटेट सर्कूलर मोशन यहां पर इक वर्ड आपको दिखाये परता है पॉमन सब्ड है आप सभी जाने के हैं सर्कल गोल ब्रिक किसको हिंदी निखरते हैं गोल या ब्रिक सर्कूलर जैट निस कोई जी बार्डी एक सर्कल के एलाउम या तो मूव कर रहा है या पड़ा है दें सर्कूलर मोशन वें अनी बार्डी ट्रावल्ड एलाउम ये सर्कूलर पाथ कोई बार्डी अगर एक सर्कूलर पाथ के एलाउम ट्रावल कर रहा है तो ये कहा जाएगा कि बार्डी सर्कूलर मोशन में है अब सर्कूलर पाथ में भी कुछ बार्ड़ने आती है देखा होगा दाड़ी के पपर्य भाइद चट्क्य भाइड को भूए है कि अट दोने स्टर्प्ट लाय को आपने यह विशुना होगा कि हमारा जो अर्थ है या जितने की प्लैनेट शन वो सन के चारो तरफ घुम रहे हैं सन के चारो तरफ मोशन कर रहे हैं तो यहां बज़े उनका मोशन है वो भी सर्कुलर मोशन है तो क्या एक पंखे का मोशन एक गाड़ी के पहिये का मोशन विल का मोशन, आर्थ का सन के चारत्रफ या किसी भी प्लैनेट का सन के राउंड होने वाला मोशन, क्या ये दोनों exactly same है, दोनों circular है, बट क्या exactly same है, या इन दोनों में कुछ दिफरेंस है, is there any difference between them, yes, there is very little difference between them, So, circular motion is again divided into two subgroups, circular motion is again divided into two subgroups, first one is rotational motion, and second one is revolutionary motion, अगर, rotation और evolution यहाँ पर दो बड़ हमें दिखाई पड़ें पड़ेंगे, यह दोनों बड़ेंगे, आप तो पहले पड़ेंगे, इस रोटेशन क्या होता है, और revolution क्या होता है, चलिए फिर भी मैं आई पर एक्स्प्रेंग कर देता हम कि rotation और evolution में क्या difference है, तो रोटेशन और evolution में, सबसे फिर दिखरेंगे, कोई भी बड़ेंगे, अपने axis पर एक ही point पर खड़ा होकर के खुम रहा है, ज़स्ट इस इस तरह से, एक ही point पर है और बड़े उस ही point पर रोटेट कर रहा है, खुम रहा है, तो रहा है, और शच तयक्ट पर एक पर एक अचस पर एकशल कर रहा है, और शच पर होकर के वो motion कर रहा है, और रहा है, तो रहा है, एक इस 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 रोटेशन, And revolution, motion of Earth, Moon or any other planets around the Sun Sun के चारोतरफ, चाहे वो Earth हो, Jupiter है, Mars है, Venus है, Mercury है, Moon है कोई भी satellite हो, कोई भी planet हो, इन सारे का जो Sun के चारोतरफ motion हो रहा है This is revolutionary motion, this is non-revolution वो एक orbit में घूम रहा है वो एक fixed point के चारोतरफ rotate तो कर रहा है घूम तो रहा है, बट वो rotate नहीं कर रहा है, वो revolution कर रहा है वो एक orbit को follow कर रहा है, वो center से directly connected नहीं है về rand के motion, Kobe के motion में ये बात है कि वो center से directly connected है Physically, वो center से directly physically connected है किसी में किसी पार्ट से, किसी ने किसी बाड़ी से बट revolutionary motion में वो center से physically connected नहीं है वो ग्रेमिकिशनल force के कारण या इस तरह के कोई भी other forces हो सकते हैं जिसके कारण वो एक circular orbit में revolve कर रहा है circular orbit में घुम रहा है बट physically, directly वो center से connected नहीं है इस तरह का motion है इस तरह के motion कौँ कहेंगे revolutionary motion such type of motion is non-add revolutionary motion तो यह है basic difference rotational motion और revolutionary motion में कि rotation में body एक point पे बिल्कुल fix होता है उसमें कोई variation बोट नहीं होता है बिल्कुल axis में वो fix होता है जबकि revolutionary motion में body axis पे fixed नहीं होता है body axis से physically touched नहीं होता है axis से काफ़ी distance में होता है और एक distance में maintain करते हैं distance को maintain करते हैं उसके चाड़ तरह revolve कर रहा होता है such type of motion is non-add revolutionary motion तो दोनों को आप आरांकर define कर सकते हैं rotational motion the motion of any object in its axis अपने ही axis पर जब motion पुड़ा and revolutionary motion the motion of any object around any object in a orbit which is not physically in touch with the center वो center के साथ physically touch में नहीं है अब उसके बाद आते हैं motion का third type हमारा है periodic motion periodic motion what is periodic motion यहाँ पर एक word आया है period क्या आप आशन मतलो time time period that means एक fixed interval of time के बाद जो repeat हो रहा एक fixed interval of time के बाद जो repeat हो रहा such type of motion is known as periodic motion कोई दी बाड़ी अपने ही पाथ को जिस पाथ ने वो travel कर रहा है अपने ही पाथ को एक fixed interval of time के बाद repeat कर रहा है इसी को हम दूसरे टर्मे auxiliary motion के नाम से भी जानते हैं auxiliary motion oscillation आपने देखा होगा pendulum घड़ी भी जो pendulum होता है pendulum क्या होता है इस तरह से travel कर रहा है move कर रहा है एक इही point पे वो fringe होता है और उसका जो bob है जो नीचे लटक रहा है string से वो bob in fixed point के चारोकरफ two and fourth motion करता है two means आगे fourth means पीछे आगे पीछे आगे पीछे और इस तरह का जो motion है वो oscillation कर रहा है तो periodic motion और obsolete motion तो periodic motion तो हम obsolete motion के नाम से भी जानते है the motion of anybody in which it repeats its earth repeats its path after a regular interval of time after a regular interval of time is known as is non-adged periodic motion is non-adged periodic motion examples motion of swing जूला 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 जूलते हैं वो क्या है periodic motion है motion of pendulum pendulum का जूला जूला जूलते हैं periodic motion है periodic motion है motion of needle of steering machine सिलाइ मसीन आप लो देखे होंगे चलों तो सिलाइ मसीन का जूला जूला होता है जब वो सिलाइ मसीन रन कर रही है चल रही है तो सिलाइं मसीन का जो निडेल आप लोगों ने देखा होगा कि वो आप डाउन आप डाउन एक ही पाथ को रिपिट कर लोगा जो अपने ही पाथ को बार बार एक रेगुलर इंटरवल अफ टाइम के बाद रिपिट कर रहा है अपने दोस्तों के सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ सेयर करें थैंक यू